पार्लियामेंट के अंदर ऐसा नहीं होना चाहिए जो सभी रिस्पेक्टेबल लोग यहाँ पे आते हैं और भाषण भी देते हैं लेकिन अपने आप को जरा कंट्रोल में रखना चाहिए। इतना इतना इमोशनल होने की कोई जरूरत नहीं है सबको है ना? बहुत ज्यादा भड़क जाते हैं वो देख देख सकते हैं।
कहना है कि उनको कोई अफसोस नहीं है, उन्होंने एप्पल को एप्पल ही कहा है।
अभी उनका by nature she must be like that so I don't know I have got nothing to do with them thank God.
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। अपने बयानों को लेकर हमेशा से ही विवादों में रहने वाली टीएमसी की सांसद mahua moitra ने इस बार जो है वो सारी हदें पार कर दी। दरअसल आपके लिए बता दें कि लोकतंत्र के मंदिर कहे जाने वाले संसद भवन में जब mahua moitra ने दी गाली और बवाल मचने के बावजूद भी हंसती रही mahua moitra. दरअसल आज जिस तरीके से विपक्ष जो है वो लगातार Modi सरकार के ऊपर adani के मुद्दे को लेकर हमलावर है और इसी बीच लोकसभा में चल रहे सत्र के बीच में mahua moitra ने adani को लेकर साधा निशाना और जब खत्म हो चुकी थी mahua moitra की स्पीच तो उसके बाद उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के लिए गाली दी और कहा हरामी, यानी कि इस तरीके के शब्दों का इस्तेमाल उस लोकतंत्र के मंदिर में टीएमसी की सांसद mahua moitra की तरफ से किया गया, जिस संसद भवन में, जिस लोकतंत्र के मंदिर में तमाम जो सांसद हैं, तमाम जो नेता हैं, वो जनता की मांगों का प्रतिनिधित्व करते हैं। पर यहाँ पर जनता के द्वारा तो कोई बात नहीं की गई, जनता के हित की तो कोई बात करती हुई नहीं नजर आई mahua moitra, बल्कि गाली गलौज पर उतर आई जब जिस तरीके से बयानबाजी होती दिखाई दी कल लोकसभा में। दरअसल जहां एक तरफ mahua moitra जो कि टीएमसी की सांसद हैं और वो हमेशा ही अपने विवादित बयानों को लेकर सुर्खियों में छाई रहती हैं, कभी उनके ऊपर कार्रवाई की मांग की जाती है, पर उसके बावजूद भी अपने बयानों को लेकर बहुत कम ही माफी मांगती हुई नजर आई है mahua moitra, यानी कि टीएमसी की ये एक खास सांसद जो कि ममता बनर्जी की भी काफी ज्यादा खास है। जिस तरीके से कल इन्होंने लोकतंत्र यानी कि लोकतंत्र की धज्जियां उड़ा दी और संसद भवन में गाली दी और भारतीय जनता पार्टी के लिए हरामी शब्द यानी कि एक ऐसा शब्द, एक इस तरीके की गाली जो है वो संसद भवन में दी गई और आज ये वीडियो लगातार सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, जिसके बाद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से मांग की गई है कि mahua moitra को इस पूरी गाली जो जिस तरीके से दी गई है संसद भवन में लोकतंत्र का अपमान किया गया है, mahua moitra को माफी मांगनी चाहिए। तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी की सांसद Hema Malini ने भी जवाब दिया है, है Mahua Moitra को और उन्होंने कहा है कि उन्हें अपनी जीभ पर नियंत्रण रखना चाहिए और अति उत्साहित और भावुक नहीं होना चाहिए। इस तरीके से जो है वो करारा जवाब दिया गया है Hema Malini की तरफ से टीएमसी की सांसद Mahua Moitra को। जहां एक तरफ Hema Malini ने जवाब दिया है तो इसी के साथ भारतीय जनता पार्टी के नेता शहजाद ने भी इस पूरी वीडियो को अपने Twitter पर शेयर किया है और निशाना साधा है टीएमसी की सांसद Mahua Moitra के ऊपर। और शहजाद ने लिखा है कि Mahua Moitra ने संसद में फिर एक बार अपमानजनक शब्द का प्रयोग किया। इससे पहले वो एक पत्रकार से अभद्रा कर, अभद्रता कर चुकी हैं, मां काली का अपमान कर चुकी हैं, ब्राह्मणों को चोटी वाला राक्षस कह चुकी हैं। क्या इस बार भी टीएमसी उनका समर्थन करेगी और उनकी इस हरकत की निंदा की जाएगी? जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी की तरफ से माफी मांगने की बात की जा रही है, टीएमसी का क्या स्टैंड है Mahua Moitra के इस बयान पर, इस गाली गलौज पर, इस पर टीएमसी के बड़े नेता और खुद मुख्यमंत्री ममता बनर्जी क्या कहेंगी, आज ये लगातार सवाल उठ रहा है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी तो वहीं दूसरी तरफ तमाम और जो यूजर हैं, क्योंकि सोशल मीडिया पर यह वीडियो अब जो है वो वायरल हो रहा है। देश की जनता अलग अलग राय जो है वो Mahua Moitra के इस अभद्र भाषा, इस गाली को लेकर कर रही है और Mahua Moitra हरामी के साथ जो है वो Twitter पर ट्रेंड होता हुआ भी नजर आ रहा है। और इसी बीच अंकुर सिंह जो यूजर हैं, उन्होंने लिखा, उनके द्वारा भी जो है वो वीडियो शेयर की गई है कि कैसे संसद में मर्यादा लांघने के बाद जब टीएमसी सांसद ने भाजपा नेता प्रहलाद जोशी से माफी मांगने को कहा तो उन्होंने माफी की जगह केवल हंसती रही। प्रहलाद जोशी ने ये तक कहा कि वो सिर्फ माफी मांगने की बात कर सकते हैं, लेकिन माफी मांगना ना मांगना उनके हाथ में है, ये उनकी संस्कृति को दर्शाता है। तो वहीं दूसरी तरफ कविता नाम की यूजर ने लिखा है, जो खुद भी एक महिला है, और उन्होंने Mahua Moitra की इस वीडियो को लेकर लिखा है कि Mahua Moitra ने हरामी शब्द का इस्तेमाल कर शब्द कहा, तुम्हारे पास पैसा हो सकता है, ताकत हो सकती है, राजनीति कार्यालय हो सकता है, लेकिन ये सब मिलाकर तुम्हारे घिनौनेपन को कुछ नहीं छिपा सकता, तुम्हारी असली औकात हमेशा से दिख जाती है। इस तरीके से जो तमाम यूजर्स हैं आज वो Mahua Moitra को लेकर अपनी जो बातें हैं वो रख रही हैं, जो वीडियो कल लोकसभा भवन से, संसद से सामने आई है, जिसमें Mahua Moitra एक तरफ गाली देती हुई दिखाई दी और जब उनसे माफी मांगने की बात की गई उसके बावजूद भी Mahua Moitra ने माफी नहीं मांगी। कल की बात कल, और आज भी जनता उन्हें लगातार सवाल पूछे जा रहे हैं। और आज भी संसद पहुंचने से पहले जब मीडिया कर्मियों ने पूछी इस बात को लेकर सवाल Mahua Moitra से पूछे गए तो Mahua Moitra ने कहा कि मुझे किस तरीके से बर्ताव करना चाहिए, किन शब्दों का इस्तेमाल संसद भवन में करना चाहिए, मुझे ये भारतीय जनता पार्टी से सीखने की जरूरत नहीं है। हम एप्पल को एप्पल कहेंगे, संतरा नहीं कहेंगे। इस तरीके से बात जो है वो Mahua Moitra की तरफ से की गई है। यानी कि कल जिस तरीके से उन्होंने लोकसभा सदन में यानी कि संसद में जिस तरीके से गाली दी है, शब्दों का इस्तेमाल किया है, स्लैंग शब्दों का इस्तेमाल किया है, इनके लिए आज भी उन्हें पछतावा नहीं है। और आज भी वो ये कह रहे हैं कि जिन शब्दों को यानी कि जिन शब्दों का इस्तेमाल मुझे करना चाहिए मैं वही करूंगी और मुझे किसी से या भारतीय जनता पार्टी से सीखने की जरूरत नहीं है। इस तरीके से जो है वो आ, बात करती हुई टीएमसी के नेता यानी कि सांसद नजर आई। आखिरकार क्या-क्या बातें जो है वो कही गई mahua moitra की तरफ से संसद में और किस तरीके से उन्होंने गाली दी। जब गाली दी गई mahua moitra की तरफ से, उससे पहले वो gautam adani को लेकर अपनी स्पीच रख रही थी, जिस पर उन्होंने ये तक कहा, पूछा था कि मार्केट में रेगुलेटर सेबी इस पूरे मामले में साइलेंट ऑपरेटर क्यों बना हुआ है। महुआ ने यह भी सवाल खड़ा किया कि बिना जांच रिपोर्ट पूरी नहीं हुई adani group के एफपीओ को मंजूरी क्यों दी गई। कृष्णनगर संसदीय सीट से सांसद महुआ ने अपनी स्पीच इस मांग के साथ खत्म की कि adani group के खिलाफ कथित अनियमितताओं के मामले में जांच की जानी चाहिए। यानी कि आज उसी adani group और adani, gautam adani को लेकर सवाल संसद में mahua moitra उठा रही हैं, जो कि कुछ महीनों पहले ही किस तरीके से बिजनेस समिट में नजर आए थे पश्चिम बंगाल में, और ये तक बातें कही जा रही थी कि एक बड़ा इन्वेस्टमेंट जो है वो gautam adani पश्चिम बंगाल में कर सकते हैं, और जिसके लिए खुद ममता बनर्जी जो कि पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री हैं, उन्होंने मुलाकात की थी और इन्वाइट भी किया था gautam adani को पश्चिम बंगाल में। और आज किस तरीके से टीएमसी की सांसद उसी adani group को लेकर, gautam adani को लेकर किस तरीके से सवाल उठाती हुई नजर आ रही है संसद में, और जब किसी से रिस्पॉन्स नहीं मिला और किस तरीके से जवाब उन्हें भारतीय जनता पार्टी की तरफ से दिया गया, तो किस तरीके से उन्होंने इन तमाम शब्दों का इस्तेमाल किया, गाली गलौच पर उतर आई mahua moitra। इसी के साथ अगर हम जिक्र करें तो ये पहली बार नहीं है कि mahua moitra ने इस तरीके से शब्दों का इस्तेमाल किया है या फिर पहली बार उन्होंने गाली दी है, क्योंकि एक तरफ जहां भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कार्रवाई की मांग की जा रही है, देश की जनता लगातार mahua moitra को ट्रोल कर रही है, उनसे सवाल पूछे जा रहे हैं, तो वहीं एक लंबी फहरिस्त जो है वो भी सामने आई है कि कहां कहां, कब कब और mahua moitra ने किस तरीके से बर्ताव और कैसे शब्दों का इस्तेमाल वो पहले भी कर चुकी हैं। दरअसल एक महिला सिपाही के साथ मारपीट की, डिबेट के दौरान एक पत्रकार को मिडिल फिंगर दिखाई, खुले तौर पर पीएम और पूर्व सीजीआई को गाली दी, पुलवामा के गौरवशाली आतंकवादी कहा, भारत को सूसी पोटी रिपब्लिक कहा, कल संसद के अंदर अपशब्दों का इस्तेमाल किया। और यही सही मायने में जिस तरीके से सेकुलर लिबरल है, इस तरीके की बातें जो हैं वो टीएमसी की सांसद mahua moitra को लेकर की जा रही हैं। जहां एक तरफ ये लंबी फहरिस्त सामने आ रही है, तो वहीं दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता शहजाद पूनावाला ने भी कुछ चीजों का जिक्र किया है, जिस पर उन्होंने काली मां को लेकर जो टिप्पणी की गई थी mahua moitra की तरफ से, उसका भी जिक्र किया था और उस पर भी माफी नहीं मांगी थी mahua moitra ने, और उसको लेकर भी काफी ज्यादा जो बवाल है वो भी मचा था और एफआईआर तक हो गई थी mahua moitra पर। पर इस पूरे मामले में कार्रवाई कहां तक जाएगी, किस तरीके से mahua moitra अभी तक उन्होंने माफी नहीं मांगी है और खुद ही पलटवार करते हुए भारतीय जनता पार्टी पर जो है वो हमला बोल दिया है कि मुझे उनसे सीखने की जरूरत नहीं है। खैर, इस पूरे मामले पर आपकी जो भी राय हो आप हमें कमेंट करके जरूर बताइए। धन्यवाद।